दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर tallwin life में आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपके मेल आईडी पे एक मेल जाता है जिसमें आपका पासवर्ड, यूजर आईडी और एक transaction code रहता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को क्या होता है कि transaction code कोई ज़्यादा जान लेता है, जैसे कि शुरुआत में किसी को पता नहीं होता तो transaction code लोगों का पता चल जाता है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप transaction code kaise change कर सकते हैं और साथ ही साथ ये भी बताने वाला हूँ आपको कि अगर कोई आपका transaction code जान जाता है तो क्या आपका पैसा वो निकाल सकता है या नहीं निकाल सकता। सारा कुछ इस वीडियो में पता चल जाएगा। उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा अगर किसी को भी ऐसी जानकारी चाहिए होगी तो। तो चलिए अब बात कर लेते हैं पहले कि अगर कोई आपका transaction code जान जाता है तो क्या सच में वो आपका पैसा निकाल सकता है। तो जी बिल्कुल, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो आपका कोई transaction code जान ले उससे आपका पैसा निकाल लेगा। transaction code जानने से कुछ नहीं होता। अगर आप का user id password वो सामने वाला इंसान नहीं जानता है तो आपका पैसा नहीं निकाल सकता, क्योंकि ये transaction code का यूज तभी होता है जब आपका user id password डाल के आप अंदर लॉगिन कर लेते हैं उस वेबसाइट के, तभी आप डॉलर ट्रांसफ़र करते हैं तो वहाँ पे आपको लगता है transaction code. तो अब बात करते हैं transaction code kaise आप change कर सकते हैं। तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पे थ्री डॉट का जो ऑप्शन दिखाई पड़ता है इस पर क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने यहाँ पे एक प्रोफाइल का बटन दिखाई पड़ता है। प्रोफाइल वाले बटन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक ऑप्शन आता है रीसेट पासवर्ड का। इस रीसेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना होता है। इस रीसेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे जब आप क्लिक कर देंगे तो थोड़ा सा लोडिंग लेगा, आपके नेट के ऊपर डिपेंड करता है ये कितना जल्दी हो जाता है। जो थोड़ा सा लोडिंग लेने के बाद फिर आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आप यहाँ से देख सकते हैं रीसेट पासवर्ड का एक ऑप्शन दिखाई पड़ता है, अपडेट login password. अगर आपको पासवर्ड भी चेंज करना है तो आप यहाँ से पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं, यानी कि आपको करंट पासवर्ड अपना जानना है, जो आपका करंट पासवर्ड होगा वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है सबसे ऊपर में। उसके नीचे आपको न्यू पासवर्ड का जो ऑप्शन दिखाई पड़ता है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप ये पासवर्ड नया वाला जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद कन्फर्म न्यू पासवर्ड पर भी क्लिक करके आप अपना वही री इंटर कर देंगे। जो यहाँ पे आपने पासवर्ड डाला हुआ था वही पासवर्ड आप यहाँ नीचे भी डाल देंगे कंफर्म पासवर्ड में, लेकिन आपको पहले पता होना चाहिए आपका पुराना पासवर्ड। तो चलिए अब बात करते हैं कि आप transaction code kaise change कर सकते हैं। तो transaction code change करने के लिए थोड़ा सा आप देखिए, आप ऊपर से ऐसे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, नीचे जाएंगे, उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है update transaction code, transaction password. Transaction code का ये या transaction password के ये दोनों एक ही चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे जैसे ही आप आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन दिखाई पड़ते हैं, करंट ट्रांजैक्शन को पासवर्ड और new transaction password, confirm new transaction password. तो यहाँ पे क्या करना है, जो आपको करंट transaction password का ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है इसमें आपका जो पहले का transaction code है उस transaction code को आपको यहाँ पे डालना होगा। और पहले का transaction code आपको कैसे मिलेगा, वो आपको आपके मेल पे आईडी पे गया हुआ होगा, जो आईडी आपने डाली थी, मेल आईडी जो डाली थी आपने रजिस्ट्रेशन करते टाइम, तो उसमें आपको अपना transaction code वहाँ से उठाना है और यहाँ पर लाके पेस्ट कर देना है, पहले करंट पासवर्ड में वही डालना है। उसके बाद फिर आपको नीचे एक और ऑप्शन दिखाई पड़ता है न्यू transaction password का। न्यू transaction password वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे एक नया पासवर्ड क्रिएट करना, जो भी आप चाहते हैं वो नया transaction password क्रिएट करेंगे। उसके नीचे कंफर्म न्यू transaction password पे आपको फिर से वही पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद आप लोगों के सामने यहाँ पे अपडेट transaction password का एक ऑप्शन आता है, इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपका transaction code change हो जाता है। उसके बाद आपका जो पुराना वाला होता था वो डैमेज हो जाता है, फिर नया वाला आपका transaction password बन जाता है। तो इस तरीके से आप अपना transaction password और user id password भी चेंज कर सकते हैं। तो चलिए अब हम डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अभी पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो उनको पता नहीं चल रहा होगा कि किस तरीके से क्या होने वाला है इस वेबसाइट में, आप पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो देखो, अगर आप थर्टी डॉलर इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो तो थर्टी डॉलर्स अगर आप यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो इसमें दो प्रकार के इनकम होते हैं। एक होता है नॉन वर्किंग इनकम और एक होता है वर्किंग इनकम। यानी कि अगर आप काम करते हैं तो आप पैसे बहुत सारे कमा सकते हैं, लेकिन अगर आप काम नहीं करते, तीस डॉलर लगा के छोड़ देते हैं, तभी भी आपको एक लाख बाईस हज़ार रुपये की इनकम होती है इसमें। तो ये नॉन वर्किंग और वर्किंग दोनों इनकम देता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। अब ज़्यादा जानकारी अगर आप लोगों को चाहिए तो स्क्रीन पे आपको एक नंबर दिखाई पड़ रहा होगा, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप लोगों का मैं प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड कर लेते हैं, मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।